Hi, this is Suraj Pancholi and you're watching Expose India.
योगी सरकार के छह महीने पूरे करने के बाद हुई दूसरी कैबिनेट बैठक में चार प्रस्ताव पास हो गए। जिन चार अहम फैसलों को मंजूरी मिली है, आइए उन पर बात करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण फैसले के तहत सरकार ने मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना को मंजूरी दी। वहीं एक अन्य फैसले के तहत सरकारी स्कूल में अब बच्चों को जूता, मोजा के अलावा स्वेटर भी दिए जाने की बात कही गई है। सबसे पहले बात करते हैं सरकारी स्कूलों के बच्चों को दी जाने वाली सुविधाओं की। बच्चों को दिया जाएगा जूता, मोजा और स्वेटर। कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने आगे बताया कि अब सरकारी स्कूल के बच्चों को जूता, मोजा और साथ ही स्वेटर भी दिया जाएगा। इसके लिए कैबिनेट मीटिंग में फैसला ले लिया गया है। स्वेटर के लिए ई टेंडर आना है। इसके लिए 300 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। इसमें प्रदेश के एक करोड़ अड़तालीस लाख उनचास हजार एक सौ पैंतालीस बच्चों को फायदा मिल सकेगा। जूते का मूल्य एक सौ पैंतीस रुपए, मोजे का इक्कीस रुपए पचास पैसे होगा। वहीं स्वेटर का मूल्य ई टेंडरिंग के बाद ही सामने आ सकेगा।
जोड़ी जूते की जो कीमत है इसमें कर दी गई, क्योंकि इसको हम लोगों ने इसका जो कीमत है वन एक सौ पैंतीस रुपये पचहत्तर पैसा है और एक जोड़ी मोजे की कीमत जो है इक्कीस रुपये पचास पैसा है। अभी स्वेटर के लिए उसका ई टेंडर आना है, उसका अभी नहीं किया गया है, तो उसके लिए थोड़ा इंतज़ार करना है, मगर उसके प्रोसेस में है, उसको हम लोग कार्रवाई चल रही है उसके ऊपर। मगर ये एक बच्चों को जो एक पब्लिक स्कूल के तर्ज पे उनको उनका ड्रेस रहे, वो गर्मी का मौसम था, योगी जी की सरकार, योगी जी का खुद का था, पहला निर्णय था ये, और अब जाड़ा आ रहा है तो उन लोगों को इस प्रकार का अच्छा यूनिफॉर्म मिले, इस दिशा में ये काम किया गया है।
वहीं कैबिनेट में सामूहिक विवाह योजना को भी मंजूरी दी गई। इसके तहत एक कमेटी जरूरतमंदों को चिन्हित करेगी। इसमें एक जोड़े पर पैंतीस हजार रुपए का खर्च आएगा। सामूहिक विवाह के लिए दस जोड़ों का होना अनिवार्य है। शादी करने वालों को कपड़े, बर्तन और गहने दिए जाएँगे। हर जोड़े को बीस हजार रुपए बैंक अकाउंट में दिया जाएगा।
इस योजना के अंदर जो एक जोड़े मतलब कपल के ऊपर जो खर्चा होएगा वो पैंतीस हजार का होएगा और साथ ही साथ सामूहिक जब कह रहे हैं तो न्यूनतम मिनिमम दस जोड़े होने चाहिए, दस कपल्स होने चाहिए। साथ ही साथ इसके अंदर अनेक प्रकार की सामग्री भी रहेगी जो दिया जाएगा, जिसमें कपड़े होंगे, बिछिया होएगी, पायल होएगी, साथ अनेक प्रकार के बर्तन होंगे, मोबाइल होएगी होएगा, और साथ ही साथ कुछ धनराशि भी दी जाएगी।
यही नहीं, भ्रष्टाचार को खत्म करने की भी कोशिशें लगातार जारी हैं। सारी योजनाएँ आधार कार्ड से लिंक होंगी। सिद्धार्थनाथ सिंह ने कहा कि यूपी में मिट्टी का तेल नियंत्रण अधिनियम संशोधन को मंजूरी दी गई है। पिछली सरकारों ने 1974 से आज तक नियमावली के संशोधन का अनुमोदन नहीं किया था। इसके तहत अब तक एक गाँव में एक टाइम लाइसेंस जारी होता था, लेकिन हम बिना किसी कानूनी प्रक्रिया के ऑन पेपर लाइसेंस देंगे। इसके साथ ही किसी भी प्रकार की योजना का लाभ जन सामान्य को देने के लिए सारी योजनाओं को आधार कार्ड से जोड़ा जाएगा, जैसे पेंशन, किसान से जुड़े रुपए, पीडीएस स्कीम। इससे लोगों को मालूम हो सकेगा कि कितना लाभ मिल रहा है। एक अन्य फैसले के तहत सरकार अब संविदा पर रखे गए कर्मचारियों को आधार से जोड़कर सीधे उनके अकाउंट में पेमेंट करेगी। इससे भ्रष्टाचार पर प्रभावी नियंत्रण होगा। कैबिनेट मंत्री का कहना है कि सरकार पारदर्शिता लाने के लिए हर संभव कोशिशें कर रही है। अब हर योजना का लेखा जोखा पेश किया जाएगा ताकि किसी भी तरह से भ्रष्टाचार पर लगाम लगाई जा सके। लखनऊ से Expose India के लिए विजय त्रिपाठी की रिपोर्ट।
परंपरा को आगे बढ़ाने का संकल्प है हमारा, क्योंकि आपकी उम्मीद पर टिका है परिवार हमारा। अमर भारती एक उम्मीद, जज्बा बुलंद हौसलों का, जज्बा भारत के निर्माण का।